हेलो, नमस्कार, किसान साथियो, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो लेकर रहा हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूं इसके लिए में बीज की मातरा की कितने जूट पड़ेगी इसकी खेती शित्ता ऐसे शित्तरों में की जाती है गवार की खेती के लिए जल प्रबंदन का होना बहुत जुरूरी है और इसमें कीट प्रबंदन और रोक प्रबंदन भी बहुत जुरूरी है इसके बाद हम इसके कटाई वा कटाई करते हैं अब हम बात करते हैं कि इसकी बिज़ाई किसमा कौन कौन से साथा ने रखे, जिसके कि 20 काउं कौन सोब पर 30 को, जिससे कि हमें कम ख़र्च वा कम समय में ज़्यादा वसल की पैदावार परापत हो, जिससे कि हमें एक अच्छे इनकम परापत हो, इस वीडियो को अन तक जूर परचन आपको मिलती रही चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं यह गरम मौसम की फचल है जिसे बादजरे के साथ में लाख बोया जा सकता है इसे अरीशबजी के रूम में भी इस्तेमाल किया जाता है कुछ जगों पर इसे अरेचारे के कुछ इसों में की जाती है महराश्टर में लगबग नो एक्टेट चेतर में इसकी खेति की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पस्वों को गवार खिलाने से उनमें ताकत आती है तो दारू पस्वों की दूद देने की समता में वर्दी होती है गवार से गोंद का निर्मान भी किया जाता है गौर गम का प्योग अन्यक उत्पादों में होता है गौर फली से स्वादिश्ट सब्जी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दाल था सूप बनाने में भी किया जाता है ग्रामिन चेतरों में यह एक काफी लोग पिडिया फसल है हेलो नमस्कार सभीकिसान भायों का मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है आज मैं आपको 365 गौर की वराटी के बारे में कुछ विशेश्टा हैं बताऊंगा गौर की 365 वराटी की पैदाबार स जाता है कि बुवाई हरियानावा राजस्तान में कि जाती है एक एंकट के लिए 5 किलो पीज प्रियापत रहता है इसकी विजाई आप अलकी मद्यम बारी और इतली मिट्टी में की जा सकती है 5 kg पैकट के किमत 500 रुफएगे आस-पास होती है 365 वराइटी के पोद्दगी आ लाइक शेयर कमेंट और इंडियन टेक्निकल फार में को सुब्सक्राइब करें धन्यवाद वायू नमबर साथ खेत की त्यारी बराट फसल पत्ति या फसल चकर नमबर नो बीज का चुनाओ बीज के उननत किसमें बीज का उपचार बीज की मातरा नमबर दस पिजाई या फसल की बुआई नमबर ग्यारा फसल की बुआई थाथा ऐसी चेतरों में नमबर बारा खर पत्तवार की रोगताम नमबर तेरा तीस तिन गे बाद निराय या भूडाई नमबर चवदा तीस दिन बाद सिचाई नमबर पंदा जल का परबंदन नमबर शोड़ा कीट वर रोगा परबंदन नमबर शोड़ा इन्सेक्टिस साइड वर टोनीक का सप्रे मर सता कटाई फिर कडाई फिर पंडार्ण ये मुक्के साब दानिया है जो हमें गुआर की पस समय की जाती है काले इन फसल की बुवाई के लिए मई मेंने का परतम फ़ोड़ा उप्यूकत समय है यह आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं देरी से बुवाई करने पर पैदावार पर प्रतिकल प्रुबाव पड़ता है वर्षा रितु की फसल की बुवाई के लिए जून जुलाई मा में वर्षा आगमन के समय ही गवार की पुवाई कर देने चाहिए बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटियां प्लुवद होती है मई महिने में अगेती वराइटी बाजून जुलाई में हम पचेती वराइटी या फिर हम समय के उनुशार ही वराइटी का एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सर्सों के फानों खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाई फिर आप हैरोगी साता से दो तीन बार अच्छी तरह से जुताई कर दे फिर आप लेजलेवर की साता से खेत को संतल कर दे अगर खेत पिरानी है तो आप रोटावेटर की सायता से दो तिन बर जुताई कर दे फिर आप हैरो की सायता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की सायता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेत नहरी है तो उस खेत को लेजर लेवलवर की शायता से संतल कर दे ताकि खेत की सिचाई अच्छी तरक्षी हो जाई मिट्टी की जांच सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले जिससे हमें यह पता सब जाता है कि कि यह मिट्टी में कौन-कौन से पहुषकत की कमी है वो खेत की मिट्टी किन-किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे केहूं, चन्ना, अरहर, शर्सू, राया, बर्सीन, कन्ना, अलू, मक्का, बाजरा का पास मिट्टी की जांच से हमें यह पता जल जाता कि इस मिट्टी का पी-एच मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच अगर आप फसल गी विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तिमाल कते है तो यस भी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का उंकूर्ण सो पतिसत हो जाता है अगर आप टीवल के पानी से फसलों की विजय करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जांच करवा लिए अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपियम ज़्यादा हो सकता है और बीज का उंकूर्ण के समय एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पीपियम एक जार से कम है तो यह सबी परका की पसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का उंकूर्ण सो पतिसत हो जाता है अगर पानी का पीपियम एक जार से जाजा हता है तो इसमें बीजगां कुण से दिक के से नहीं अधा होता है इसलिए पाने की जांस करौना बहुत जूरूरी है गोईर की फचल में मैट्डीवल के पाने का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे गोईर की फचल इच्छी नहीं होती है अगर सिचाय के लिए जूरत पड़े तो हमें नहरी पानी का ही इस्तिमाल करना चाहिए खेत की त्याइए गॉबर की खात अगर आप खेत में गॉबर की खात का इस्तिमाल करते हैं तो 8 से 10 टोल एक अंकड के लिए प्रियापत रहती है कुपर गी खात जमिन में अच्छी तरह भी खायकर जमिन को सुम्तल कर देना चाहिए गौार की खेते के लिए बुमी गौार की खेते के लिए उंचित जल निकास वादी दोमट वा बलूई दोमट मिट्टी से रोत्म रहती है यह पसल सिंचित वा एसिंचित दों चेतरों में सफलता प्रूप उगाई जा सकती है अलके सारी है वाद लवनिय बुमी जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो वहीं पर गौार की खेते हैं सानी से की जा सकती है गौार के लिए एक जुताई मिल्टी परिटने वाले हल या डिसक हैरों से क्रोश जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए इसके उपरांत एक कर्टिविटर से जुताई प्रियापत रहता है जिसमें मर्दा नमी संक्सित रहे जुलाई जुन के दिवते पकवाड़े में ही करने चीए इस परकार त्यार खेत में खरपतवार कम पनपते हैं गौार पसल के लिए जलवाईू गौार एक सुका सहन करने वाली गरम जलवाईू के पसल है यह उन्च शेतरों में असानी से उगया जा सकती है जहां पर ओसित वार्षिक वर्षा 30 से 40 संटीमेटर तक होती हो विज्जों के अंकूर्ण वाई जड़ों के विकास के लिए 25 से 300 संटीमेटर के निचे तामान उप्यूकत होता है गवार एक प्रकास से विदन से फसल है अता इस फसल में फूल वय फलियों का निवान के वर्षिक के मौसम में ही होता है अता दिक बारिस वर्षांत वाट ठंड़ को या सैननी कर पाती है जिन शेतरों में अता दिक गरमी पड़ती है पंतु सिचाई की सुविद्धा उपलब्ध है वहाँ पर गवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है सुशक और अज सुशक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है गवार एक उसन कटे बंद्या फचल है जो 18 से 30 डिग्री सेलसिशिस के उसातामाल मरपकती है खरेब की गरम और आदर जलवाईयों के कांड़ पेड़ों की वर्दी बहुत अच्छी होती है सर्दी के मौसमें इन फचलों की केति लाब दैग नहीं होती है यह फचल सभी परकार के मिट्टी में उगाई जा सकती है अच्छी जल्म निकास वाली मद्यम से भारी मिट्टी में फचल अच्छी तरह से बढ़ती है यदि मिट्टी की से तरह फचल पतती यह फचल चकर फसल चक्र को क्रोप रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है किसे निश्चित भूमी में निश्चित समय बारी फसलों को लगाता रदल बदल कर वोना ही फसल चक्र कराता है फसल चक्र का मुद्ध के अधिश्या किसी भी तरह के पोद्धे के लिए भूमे में मुझूद पोशक्दतों के इस दूपियों किसे भूमे की बहुतिक और जविक सित्ति में संतूलब बनाया रखना होता है लगातार फसल चक्र अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की परिशानियों से छुटकारा मिलता है फसल चकर का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी भूमी से लगातार अच्छी फसल ले सकते है और इसके पनाने से खेत की उरुक सकता भी बनी रहती है जबकि एक ही फसल को लगातार उगानी से किसान भाईयों को फसल की कम उपज मिलती है एक ही फसल को खेत में लगाने से मिट्टी में बीजनित और मर्दा जनित रोग भी बढ़ जाती है जिसके करण बुमी में विशेले गुण आ जाते है बुमी के अंदर विशेले गुण उत्पन हो जाने पर बुमी पाई जाने वाली चोटी प्योगी मित्तर कीट नश्ट हो जाते है और बुमी दीरे दीरे बंजर रूप जान करने लगती है फसल चक्कर के फाइदे फसल चक्कर के अपनाने से बुमी की उर्ख सकती बनी रहती है फसल चक्कर के अपनाने से बुमी में अमलिय और सारी गुण पोसकततों और जविक पदार्तों की मातरा संतूलित रहती है फसल चक्कर के अपनाने से फसल में कई तरह के कीट और बीज जनित रोग नहीं लगती है इसके अपनाने से फसलों में पैदावार दिक मातरा में प्राप्त होती है जिसके गुणबता भी अच्छी पाई जाती है बूमी में फसल चक्र अपनाने से रसाइनिक उरुक कम आतरा में इस्तेमाल किया जाते है जिससे मिट्टी दुस्षित होने से बचती है फसल चक्र अपनाने से फसलों में रोक भी काफी कम ही देखने को मिलती है जिसकी वज़ए से किसान बाईयो दोरा रसनेक दोयां पर क्या जाना है वाला खर्ची भी कम हो जाता है फसल चक्कर के दोरान फली वाली फसलों के बहुने पर खेत में नाइट्रोजन की पूर्टी बनी रहती है फसल चकर अपनाने से कित में कमी देखने को मिलती है क्योंकि फसल चकर के दोरान अधिक गुड़ाये वाले फसलों को बोने पर खेत में खर्फटवार नश्ट हो जाते हैं अधिक पुसंद तब तो गरण करने वाली फसलों की खेत को एक वार खाली छोड़ देना चीए किसी भी विशेश रोक के लगने पर उस फसल को लगातार खेत में नहीं उगाना चीए जिन फसलों की जड़े अधिक गराई में जाते हैं उन फसलों के बाद जिन फसलों की जड़े कम गराई में जाते हैं उन्हें उगाना चीए और आज फसलों के उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार धनलनी फसलों को जुरूर उगाना चीए देख गुडाई वाली फसलों के बाद कम गुडाई की जूर्ट वाली फसलों को उगाना चीए देख सिचाई वाली दान जैसी फसलों के बाद कम सिचाई वाली जूर्ट की फसलों को उगाना चीए अधीक उख लेने वाली फसलों की बात जिन फसलों की उरक्की का पिकम अव सकता थी है उन्हे उगाना चीए इस फरकार हमें फसल चकर अपनाना चीए बीज का चुनाओ, हमें एक ऐसी वराइटी का चुनाओ करना होता है जो वराइटी अच्छा उत्पादन देती हो, जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा होता हो और जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो और उसका बाउभि अच्छा हो क्योंकि एक बढ़ी क्वालिटी का बीजी हमे एक अच्छा उत्पादन और मुनाफ़ा दे सकता है बीज की 99 किसमे गौर की 99 किसमे बजार में गौर की कई 99 किसमे देखने को मिल जाती है जिने चारे दाने और अरीफलियों के दार पर तीन भागों में बाटा गया है उन्हाट किसमे इस प्रकार है दानों के लिए उन्हाट किसमे अजजी 365, अजजी 563, 220 अरीफलियों तो उन्हाट किसमे IC 238, M83, Pusamusemi अरेचारे के लिए उनत किस्मी ये मुख्यत अरेचारे के लिए उप्योग की जाती है बुंदेल गवार 3, गवार करांती, बुंदेल गवार 2, गोराट 80, बुंदेल गवार 1 अगर आप पैदावार के लिए उपयोग करते हो तो दाने वाले उनत किश्मों का ही चुनाप करना चाहिए अगर आप अरेज चारे के लिए उपयोग करते हो तो अरेज चारे वाले उनत किश्मों का उपयोग गवार के बीजों की मातरा वह बीज उप्सार यदि आप गवार की फसल दानों और अरिफलियों के लिए करना चाहते हैं तो एक अंकड के लिए दाने की फसल के लिए 5-6 किलो बीज प्रियापत रहता है और अरिखाद फसल में 15-16 किलो परती अंकड बीज की जूरत होती है इसके लावा आप रेचारे के लिए फसल का उप्योग करना चाहते है तो सोड़ा से 17 किलो पीज परती अंकड की जूरत होती है इन विजो को खेत में लगाने से पहले उन्हें कैप्टान या बावस्टिन की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए एक एक्टर के खेत में 200 ग्राम की मातरा वाड़ी दो पैकट वाग जूरत की जूरत होती है सबसे पहले हम फंगिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर इंसेक्टिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं और इंसेक्टिशाइड दौाउं से उपचारित करने का मुख्य उद्धेश्या है। दिमक जैसी रोप्तम के लिए किया जाता है। और राजयोवियम कलचर का अप्योग खेत में जिवानों की संख्या बढ़ाने के लिए उप्योग किया जाता है। जिससे खेत में जुआणों की संक्या बढ़ जाई जिसे की एक अच्छी फ़सल पराप्त हो गुआर फ़सल में खादे हो उरुरक गुआर दलानी फ़सल होने के का नाइट्रोजन की कुछा परती वातावरन की नाइट्रोजन को जोड़ों में उपसित पांटवार एक्तरत क लिए जाती है लेकिन फ़सल की पावरेंबी का वस्ता में पुषक तक्तो की फुर्ति के लिए 20 किलो नाइट्रोजन वात 40 किलो फासपोर्स परती एक टेर प्रयापत रहता है पूरो नाइट्रोजन वे फासपोर्स की मातरा बवाई के समय खेत में डाल देनी चीए इसके इत्रित गवार की विजाई को बवाई से पहले राईजुबियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी वबाद आइसो ग्राम गुड के गोल में 15 किलो ग्राम भी उचको पचारित कर चाहा में शुका कर बोना लाब दयाक रहता है खेत की तैरी के समय पांच टन गोब पर या कंपोस्ट कार्ड या दो तिन वर्ष में एक बार अवस्य प्रयोग से पहले मिट्टी गिजांस करवा लेने चाहिए गवार की विद्धि अधिक पैदाबार के लिए गवार की बवाई हमेशा पंक्तियों में करें बवाई हलके कुंडों में या था सीड्र की साहित पंक्तिकी दूरी 450 से 50 सेंटिमेटर थका फोद्द की दूरी 10 दल से 15 सेंटिमेटर करने सिप्ड़ियों में पraulों में किरी चाहिए गॉा इस मउछा इसमा भूमी प्रियापत नातर्ण मने सीव बेवाई कैसमा बूमियों के लिए पेंडा में ली 60% EC्यों10 200U 500 mm को डाइस सो लेटर पानी में मिला कर इसका चिटकाओ कर दे जिसे की केद में करपतवार नहीं हो गए खरपतवार नियांतर गवार की फसलों को खरपतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए खरपतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वद दूब गास परूँक है गवार की फसलों में समासमा पर निराई गुडाई करके खरपतवारों को निकालता रहना चीए इससे पुद्ध की जोडों का विकास भी अच्छा हता है और जोडों में वयू सुंचार भी बढ़ता है दाने वाली फसल में बैसालीन एक के लोग प्रती एक्टेर की दरसे खेत में बुआई से पूरों मर्दा की उपरी आठ से दस सेंटिमेंट से तता बार चिटकाओ कर खर्तर पार उपर नियंतर पाया जा सकता है करपतवारों के निइंतर ने फसलों की बुआई के दो दिन पर चात पैंडा में लिथयान 30% इसी का भी चुटकाओ कर सकते हैं बिज्जाई के 30 दिन बाद खेत में खर्पतवार उग जाते हैं जिस खर्पतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुड़ाई आदसे ही कर देनी चाहिए निराई गुडाय करने के बाद अगर खेत की सिचाई करनी है तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल प्रबंदन अगर खेत में पानी का बराव ज़दा हो सकता है तो हमें उसके जल निकासी का प्रबंद करना चीए क्योंकि गुआर की फचलों में ज़दा पानी की जूट नहीं होती है गवार की फसल में कीट वरोग प्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ो को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बॉआई से पहले अंतिम जुताई के समय खेत में किलून फोस एक पाइंट पांच पत्ति सत्या कलोरिफाइस पाउडर बिश से पत्चिस किलो परती एकटेर की दर से भूमी में मिलाने चाहिए बॉने के समय बीज को कलोरिफाइर इस किटना सकी दो मिली लेटर मातरा से पत्ति किलोग्राम बीज की दर से प्चायर कर भूना चाहिए नमबर दो कातरा इस किट की लट पारंबे का वास्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतरन के लिए खेत के आस पास पाई रहनी चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाईल पैराथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पत्ति से चूण की 20-25 किलोग्राम आतरा पत्ति अकड़ की दर से बुरुकनी चाहिए इसके नियंतरन के लिए ट्रकॉप होने में गोल बनाकर पत्ति एक्टर की दर से चूण करना चाहिए यागवार की बहुत आनिकर बिमारी है इस बिमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस बिमारी के नियंतरन है तो रोग रोधी किसमों का उगाना चाहिए बिज को 2 ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से परती किलो बिज की दर से उपचारित करकर बोना चाहिए चाचिया इस रोग के कांड़ पोद्य के उपर स्पेद रंगे पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतरन है तो 25 किलो ग्राम वंभवाई के 30 से 40 दिनों बाद खेत में फुटाओ बढ़वार फुलों की संक्या में जबरदस्त वद्दी करने के लिए में पलानोफिक्स वाकल्टायर जैसे टोनिक का इस्तेमाल करना चीए इसका उब्यों करने से फूलों की संक्या में जबर्दस्त वद्धी होती है फलियों की संक्या ज्यादा से ज्यादा बनती है फूल जड़ते नहीं है 15-20 दिनों के अंतराल में हमें 2-3 सप्रेक करने चीए चिपवाय रहतेला की रोक थाम के लिए हम मोनो क्रोटोफास या इमडिकलोराइड या टाटा का असा टाप जैसे दुआए यों का चटकाव करना चीए अन्य केटवाय रोक की रोक थाम के लिए आप अपने नजदी की डोक्टर से भी संपरक कर सकते हैं इसके बाद जैसे ह कि पैदावार पयदा सीरूल हो इसके बाद में इसपास लोग कर लेने चिह ऐसके बाद आपको यह मेरी व्यों पशांद आई तो चिर्च व्य narrative करें धन्यावाद कर दो कर दो दो लो दो कर दो ख़ाया है